एक बार E.D. भेज देंगे तो कॉंग्रेस पाटी डर जाए जब तक जेल में चना रहेगा आना जाना लगा रहेगा भाजपा की नई योजना है तयार भाजपा ओफिस में सभी नौजवान बनेंगे चोकीदार मंतरी का बेटा बनेगा बिसी सी आई का सेक्रेटरी और किसान मजदूर का बेटा बनेगा भाजपा ओफिस में सिकुरिटी गाड़ फुल लोजर भाबा आगे नहाया हुआ सरीर और खाया हुआ सरीर नहीं चुपता है यह लोग पर्मानेंट बहाली को बंद करने जा रहे हैं तो कि सेंट्रल गवर्मेंट में 28 लाख पोस्ट खाली है जब कुछ सरकारी नहीं होना चाहिए तो सरकारी परधानमंतिरी ले करके ढोलव जाएंगे एक बार एडी भेज देंगे तो कॉंग्रेस पार्टी डर जाएगी कॉंग्रेस के कारकरता और चुप हो करके बैठ है कि अगर हम देश को अंग्रेजों से आजाद करा सकते हैं तो इस देश को अंग्रेजों के चापलूसों से भी मुक्त कराएंगे इस बात को याद रखिएगा इस बात को याद रखिएगा कि आपने देश के साथ जो खिलवार किया है उस खिलवार के खिलाप हैं हम उस ख यृष सूइसरी 108 सुरी माननियप प्रधानमंत्री जी बो ले थे कि हर साल दो करोर्ण नौटझी दी जा एगी मिडिया भहले मोदी जी बोले थे न कि हम बोले थे अब बॉले न महराज आपको भी बोलना परत जाया रखीएगा इस बात को सब की बारी आएगी इस बात याद रखियेगा अरे हमारे लिए क्या है जबतक जेल में चना रहेगा आना जाना लगा रहेगा हमको कोई दिक्कत नहीं है लेकिन 2 popular की आएगी इस बात को याद रखियेगा कहे थे न मोदी जी कि हर साल दो करोर रोजगार देंगे बोले थे कि नहीं बोले थे अरे बोलिए ना आप कॉंग्रस के कार करता है भाजपा के थोड़ी है कर डर जाएंगे बोलिए बोले थे ना बोले थे ना कि महगाई कम होगी बोले थे ने खाते में 15 लाक रुपया आएगा बोले थे ने अच्छा दिन आएगा आया क्या मोदीजी के स्टायल में पूछूं क्या आया क्या अब नया जुमला आया है अब नया जुम्ला आया है कि हम अगनी पथ ले करके आये हैं एक भाजपा का निता इमानदार है कैलास विजय बर्गिया को धन्यवाद देना चाहिए कम से कम उसने इस देश के नौजवानों की संका दूर कर दी उन्होंने बता दिया बाजपा की नई योजना है तयार बाजपा ऑफिस में सभी नौजवान बनेंगे चोकिदार यहीं योजना है ना लेकिन मैं कहता हूं बिजे बर्गिया जी आपका बेटा बल्ला भूदवरि उसको BJP office में क्यों नहीं security guard बना देते हैं मंत्री का बेटा बनेगा secretary मंत्री का बेटा बनेगा BCCI का secretary और किसान मजदूर का बेटा बनेगा भाजपो office में security guard हायरे hypocrisy इसी को hypocrisy कहते हैं ना और बहिमानी किसको कहते हैं देश की जनता को लगा कि जब मोदी जी बोल रहे हैं तो सची बोलेंगे मोदी जी की हर बात को मान लिया देश के लोगों ने मोदी जी ने कहा दीपक जलाओ तो देश ने दीपक जलाया मोदी जी ने कहा बत्ती बुझाओ तो देश ने बत्ती बुझाया मोदी जी ने कहा थाली बजाओ तो देश ने थाली बजाया सब कुछ किया इस देश ने लेकिन देश अब तक इंतजार कर रहा है कि मोदी जी जो हमको कहे थे उसमें से एक भी चीज पूरा नहीं किये है और ये देश की जो परिस्थिती है इस परिस्थिती पे मुख़ड हो करके हमारे नेता बोलते हैं इस बात का हमको गर्ब है कि सरकार के सामने बिना जुके कोई लरता है और करके तो उसका नाम राहुल गांधी है उसको डराना चाहते हैं उसको डराना चाहते हैं उसको जुकाना चाहते हैं अरे आप कहते हैं मोदी जी मैं भी चौकीदार मोदी जी के समर्थन में लोग कहते हैं मैं भी चौकीदार ये चौकीदार नहीं है ये देश के ठेकेदार है और ये देश के ठेकेदार कैसे है क्योंकि इस देश के लोगों का उनके भविस्ट को ये ठेके पे कर देना चाहते हैं ये जो अगनीपत योजना है इसकी मोटी मोटी बात आप समझ लीजिए मैं बड़े ध्यान से सारा प्रेस कॉन्फरेंस सुन रहा हूँ प्रेस कॉन्फरेंस में सरकार जिलेवी की तरह गोल गोल कर रही है हर चीज को सब कुछ बोल रही है सब फाइदा गिना रही है हो सकता है कि कोई भाजपा का मंत्री ये भी आकर के कह दे कि अगनीपत योजना में सामिल होने के बाद आपका बाल नहीं गिड़ेगा जिस तरीके से उसके फाइदे गिनाये जा रहे हैं लेकिन असली बात नहीं बताया जा रहा है एक सिंपल सवाल है सरकार को इस बात का जवाब देश के नौजवानों को देना चाहिए क्या सिंपल सवाल है कि जो भरतियां हो रही थी वो भरती होगी की नहीं होगी सवाल नं पार्मी में हर साल 75,000 कम से कम लोग बहाल होते थे बाद में BJP ने इसको घटा करके 50,000 कर दिया और पिछले दो साल में अब तीसरा साल है पचास हजार लोगों को भी की भी भरती नहीं की गई बहाना क्या दिया गया बहाना दिया गया कि कोडोना था इसलिए भरती नहीं किये हाई मोदी जी, कोरोना था तो चुनाव लर लिये, बंगाल में जाकर के दीदी ओ दीदी कर लिये, सब जगा चुनाव हो गया, उत्तर प्रदेश का चुनाव हो गया, बुल्डोजर बाबा आगे, लेकिन आर्मी की भरती नहीं हुई, यह बैमानी है कि नहीं है, रोजगार द बहाली होनी चाहिए थी, देर लाख यह बहाली नहीं कर रहे हैं, देर लाख बहाली यह करेंगे कि नहीं करेंगे, इसको यह नहीं बता रहे हैं, उपर से एक नया उयोजना लेकर के आ गए हैं, तो एक छोटा सा कहानी हमको याद आ रहा है, बच्चा बहुत जोर जोर से र रहा था कहा मम्मी दूध पिला दो दूध पिला दो मम्मी उसको उठा करके अल्मीरा पे बिठा दी बच्चा मम्मी को यह नहीं कहता है कि मम्मी दूध पिला दो बच्चा चिला चिला करके कह रहा है कि मम्मी अल्मीरा से नीचे उतार दो नीचे उतार दो लोग मांग रहे थे हर साल दो करोड नौकरी इन्होंने हर साल दो करोड नौकरी नहीं दी उपर से एक नया योजना लेकर के आ गए हैं पूरा का पूरा भाजपा के तंत्र को उसमें लगा दिये हैं कि आप बताईए कि अगनी पत्के क्या फाइदे हैं अरे सिंपल सी बात है बिहार में एक कहावत है नहाया हुआ सरीर और खाया हुआ सरीर नहीं छुपता है जो चीज अच्छी होती है उसका फाइदा बताने का जरूरत नहीं होता है जो चीज में कोई खड़ावी होती है उसका खड़ावी छुपा करके आपके घर पे कोई समान बेचने के लिए आता होगा तो उस समान का सब कुछ अच्छा अच्छा ही बताता होगा आप ट्रेन में जब जाते होंगे बस में जाते होंगे तो जब जूसर बेचने वाला आता है तो एक संतरा से आपको एक गिलास जूस निकाल करके दिखाता है और वही जूसर जब आप घर पे ले करके जाएगा तो आधा गिलास जूस भी आपको आपके घर में नहीं निकलेगा ये जो बेचने की मानसिक्ता होती है इस बेचने की मानसिक्ता के खिलाप है ये सत्यागरह दो लोगों के बीच में है जावेद अख्तर ने लिखा है एक हमारी एक और उनकी मुल्क में है आवाजे दो दो आवाज है एक वो आवाज है जो इस देश को बेचना चाहता है वो द सत्यागरह कर रहा है और यह सत्यागरह उसलिए कर रहे हैं कि सरकार के जूट को हम समझ रहे हैं जूट क्या है यह जूट है कि यह लोग permanent बहली को 2018 लाख पॉस्ट खाली है यह permanent बहली बंद करके ठेका करन के फाइदे देश को समझा रहे हैं जब भी देश में कोई ठीका करन किया जाता है तो सिर्फ उसका फाइदा ही फाइदा बताया जाता है जब भी देश की कोई सार्वजनिक संपत्ति बेची जाती है तो उसका फाइदा ही फाइदा बताया जाता है लेकिन इस बात को याद रखिएगा कि देश में अगर सारी सार्वजनिक संपत्तियों को बेच दिया गया तो देश का क्या होगा एक बार आप इस बात पर विचार कीजिएगा कि अगर एयर इंडिया नहीं रहेगा अगर नहीं होगा एयर इंडिया तो क्या करेंगे जोतिरादित सिंधिया समझना है कि नहीं समझना है आ सब कुछ सरकारी नहीं होना चाहिए तो सरकारी परधानमंत्री ले करके ढोल बजाएंगे फिर सरकारी परधानमंत्री भी क्यों होना चाहिए सरकारी संसद भी क्यों होना चाहिए देश का मतलब होता है देश की राष्ट्रिय संपत्ति देश का मतलब होता है देश की कॉंग्रेस पार्टी की लड़ाई इस देश को बचाने की लड़ाई है वो देश जिस देश को गांधी ने बनाया है जिस देश को नहरू मुलाना अबुल कलाम आजाद ने बनाया है उस देश को बचाने की लड़ाई है कॉंग्रेस पार्टी को लेकर के भाजपा लगातार प्रचार करती है कि अगर कॉंग्रेस किसी चीज का बिरोध कर रहा है तो सही होगा तो आप बताइए हम भाजबा का बिरोध करते हैं देश के संविधान का समर्थन करते हैं और उस संविधान को हमने बनाया है कॉंग्रेस पार्टी ने बनाया है इसलिए कहावत कही जाती है जाके पैरन फटे बिवाई, वो का जाने फीर पड़ाई, जो पार्टी देश को आजादी दिलाई है, वही पार्टी इस देश की आजादी की रक्षा कर सकती है, इसी आसा और उम्मीद के साथ, कि सत्त और अहिंसा के रास्ते पर चलेंगे, सत्यागरह के रास्ते पर चलेंग जब तक जेल में चना रहेगा आना जाना लगा रहेगा भाजपा की नई योजना है तयार भाजपा ओफिस में सभी नौजवान बनेंगे चोकीदार मंतरी का बेटा बनेगा बिसी सी आई का सेक्रेटरी और किसान मजदूर का बेटा बनेगा भाजपो अफिसमें सिकुरिटी गाड फुल जोजर बाबा आगे नहाया हुआ सरीर और खाया हुआ सरीर नहीं छुपता है ये लोग पर्मानेंट बहाली को बंद करने जा रहे हैं तो कि सेंट्रल गवर्मेंट में 28 लाख पोस्ट खाली है जब सब कुछ सरकारी नहीं होना चाहिए तो सरकारी परधान मंतरी लेकर के ढोल बजाएंगे